Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. आज हम बात करेंगे Passion Plant के बारे में, जिसको Passiflora भी कहते हैं और कुछ लोग इसको राखी बेल, कृष्ण कमल या कौरव पांडव फूल के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो plant है ये सर्दियों में ग्रोथ नहीं करता है, हमने आपको कई बार बताया है, लेकिन फिर भी हमारे पास काफ़ी क्वेरीज आई और बहुत से व्यूअर्स हमारे परेशान हो रहे थे कि plant की पत्तियां पीली होकर झड़ गई हैं, सूख गई हैं और टहनियाँ भी सूखने लगी हैं जो इसकी बेल होती है, तो क्या हमारा plant बेकार हो जाएगा? लेकिन हमने आपको कई बार बताया कि ये सर्दियों में ग्रोथ नहीं करता है, जहाँ सर्दियाँ होती हैं वहाँ इसकी पत्तियाँ झड़ जाएंगी, ग्रोथ नहीं होगी और plant सूखा हुआ दिखाई देगा। तो सबसे पहले हल्का सा जो इसकी बेल सूख रही है उसको स्क्रैच करके देखिए, जहाँ जहाँ तक वो सूखी हुई है वहाँ से आप उसको हटा दीजिए, यानी कट कर दीजिए, रिमूव कर दीजिए। बाकी मेन plant का जो स्टेम है वो आप इस तरह से हल्का सा स्क्रैच करके देखिए, अगर वो ग्रीन है तो समझ जाइए आपका plant ठीक है। और अब जब बाहर का मौसम आ गया है, यानी स्प्रिंग सीजन आ गया है, तो आपका plant फिर से हरा भरा होना शुरू हो जाएगा। एज अ गार्डनर मुझे फरवरी का महीना बहुत पसंद है, क्योंकि इसमें हमें plant में काम करने का मौका मिलता है, जो plant बेकार है उसको सही करने का मौका मिलता है और फिर पूरा सीज़न plant बहुत अच्छे फ्लावर्स देगा। अब देखिए, मैंने हर ब्रांच को इसको हल्का हल्का स्क्रैच करके देखा, जो जो मुझे ग्रीन लगी उसको मैंने रहने दिया और जो जो मुझे सूखी हुई दिखाई दी, यानी हल्का सा स्क्रैच करने पर ये जो सूखी हुई दिखाई देंगी उनको आप कट कर दीजिए बिना परेशान हुए, क्योंकि अब इसमें न्यू शूट्स आनी शुरू हो जाएंगी और धीरे धीरे फिर से बेल बननी शुरू हो जाएगी। लास्ट ईयर हमने इसके बारे में फरवरी में एक वीडियो शेयर की थी, वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि नर्सरी से जब ये मुझे plant मिला था तो ये बहुत ही बेकार मिट्टी में लगा था, तो वो वीडियो भी आप चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो इसमें एक पिटूनिया ग्रो हो गया था और ये एरेंथेमम की कुछ कटिंग तोड़ गया बंदर, जो कि इस पर कलियाँ बन रही हैं और अभी इसका फ्लावरिंग टाइम है, तो इस तरह से कभी-कभी नुकसान हो भी जाता है, आपसे शेयर करते ही रहते हैं। तो फिलहाल हमें अपने Passion Plant को ठीक करना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, मिट्टी की गुड़ाई करके हमें खाद मिलाना है। लेकिन आप जानते ही हैं कि बरसात में पानी ना भरे, इसीलिए हम अपने प्लांट्स की जो मिट्टी है वो फुल कर देते हैं। लेकिन जैसे ही फरवरी आता है वैसे ही हम इसमें फर्टिलाइज़र ऐड करके थोड़ी जगह खाली रखते हैं, जिससे पूरा सीज़न थोड़ा-थोड़ा खाद उसमें बढ़ाने की जगह बचती रहे। तो अभी गमले की मिट्टी थोड़ी-थोड़ी खाली कर देंगे, जिससे हम इसमें जब खाद मिलाएं मिट्टी में तो जगह बन जाए और फिर पूरा सीज़न हमें थोड़ा-थोड़ा खाद तो इसमें डालना ही होता है। वैसे तो लिक्विड फॉर्म में भी फर्टिलाइज़र आप ऐड कर सकते हैं टाइम टू टाइम, लेकिन फरवरी में आप मेन फर्टिलाइज़र ज़रूर मिक्स कर दें। तो इसमें हमने खाद मिला दिया है और ऊपर से थोड़ी मिट्टी और बढ़ाकर इसको मिक्स कर दिया है थोड़ा सा, और फिर से एक लेयर खाद की बनाने के बाद ऊपर से फिर से एक लेयर इसमें मिट्टी की बना देंगे, जिससे खाद अपना काम सही से कर पाएगा plant में।
मेन खाद के लिए यानी मेन फर्टिलाइज़र के तौर पर आप काउडंग यानी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें बीच में आप स्टिक भी लगा सकते हैं जैसे जैसे ये बेल बननी शुरू होगी। तो अब आ जाते हैं दूसरे plant पे। वो तो था हमारा पर्पल वाला plant, ये है हमारा Red Passion Plant. तो इसमें हमने कुछ गुलदाउदी की यानी क्रोसेंथेमम की कटिंग्स लगा दी थी, लेकिन इसमें इतना रूट बाउंड है कि वो ज़्यादा ग्रोथ नहीं कर पाई, फिर भी कुछ फ्लावर्स हमें दे दिए। अब देखिए इसका एक plant हमने निकाला जिसमें बेबी plant भी आपको देखने के लिए मिलेगा और इसमें फूल भी आया हुआ था, छोटी सी कटिंग है, फूल भी दिया और बेबी plant भी बन गया। काफ़ी व्यूअर्स शिकायत करते हैं कि हमारे plant में बेबी plant नहीं आ रहे हैं, तो थोड़ा सा वेट कीजिए, अभी ग्रोइंग सीज़न ही चल रहा है, उसमें बन जाएंगे। हल्की नमी बनाकर रखिए plant में। तो अभी फ़िलहाल हमने वो सभी पौधे हटा दिए हैं, एक्स्ट्रा में थे वो थोड़ा। तो अब मिट्टी की गुड़ाई करेंगे जिससे क्या होगा, रूट्स की हल्की हल्की ट्रिमिंग भी हो जाएगी। ये plant थोड़ा ज़्यादा पुराना है इसलिए जड़ें काफ़ी फैल चुकी हैं। और लास्ट वीडियो जो हमने रेड plant की शेयर की थी आपसे, उसमें दिखाया था कि जब ये बारह इंच के गमले में था तो कितनी ज़्यादा इसमें रूट बाउंड हो गया था। तो अभी हल्की हल्की रूट्स की ट्रिमिंग हो गई। अभी मैंने नोटिस किया कि इसमें एक लाल मकोई का छोटा सा पौधा आ गया जिसमें एक छोटा सा फ्रूट भी लगा था, तो देखकर बहुत अच्छा लगा, एक छोटा सा पौधा जिसपे एक छोटा सा फ्रूट आ रहा है। तो अभी हमने मिट्टी को खाली कर दिया है, थोड़ा थोड़ा रूट्स की ट्रिमिंग कर दी है जिससे अच्छी ग्रोथ और ज़्यादा हो। और अब हम इसमें खाद मिक्स कर देते हैं और खाद आप plant के और पॉट के अकॉर्डिंग ही मिक्स कीजिए। और ऊपर से इसमें एक लेयर फिर से मिट्टी की बना दी है, वही इससे खाद सूखता नहीं है और अपना काम सही से कर पाता है। और अब वाटरिंग कर देंगे क्योंकि पानी जब देंगे तभी तो खाद अपना काम करेगा पौधे में। तो इस तरह से देखिए हमारा ये सेकंड पॉट भी तैयार हो चुका है। सीज़न में अच्छी फ्लावरिंग मिले तो पच्चीस से तीस दिन में खाद ज़रूर मिक्स कीजिए और अच्छी धूप यानी कम से कम तीन चार घंटे की और ज़्यादा से ज़्यादा पूरे दिन की धूप, और मिट्टी में हल्की नमी रहे इस बात का ध्यान रखिएगा। बस अगर आपके पास प्लांट्स हैं तो फरवरी में अपने सारे काम गार्डन के कर लीजिए, क्योंकि आने वाला जो मौसम है अब ग्रोइंग सीज़न ही है, यही टाइम होता है जो हम अपने प्लांट्स में काम करें। तो इस तरह से प्लांट्स में अच्छी ग्रोथ होगी। फिर भी कोई क्वेरी हो तो पूछिएगा। Thank you.